हेलो फ्रेंड, इजी टेक्निकल में आपका स्वागत है। मैं हूं सूरज और आज मैं बताऊंगा चैप्टर नंबर थ्री का पार्ट फाइव, जिसमें माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आ, मैंने आपको office tab के बारे में और home tab के बारे में, insert tab और page layout के बारे में आ, बता चुका हूं। आप लिंक के डिस्क्रिप्शन में जा कर के देख सकते हैं। फ्रेंड, आज मैं बताने वाला हूं references tab के बारे में। references tab में क्या-क्या होते हैं तो ये सारे ऑप्शन समझेंगे और उसके बाद आगे स्टार्ट लेंगे। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं references tab. तो फर्स्ट में यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है टेबल ऑफ कंटेंट। ये क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि टेबल ऑफ कंटेंट होता क्या है कि जब आप कोई भी किताब वगैरह पढ़ते हैं तो उसमें लेसन दिया हुआ रहता है। लेसन में क्या होता है, जैसे कोई भी एक चैप्टर है उस उसका पेज का नंबर कितना है, यानी आप जो भी चैप्टर पढ़ना चाह रहे हो वो उसकी पेज की संख्या कितनी है, यानी सबका कंटेंट बना हुआ रहता है। तो आज वही कंटेंट जो होता है वो मैं बनाने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं। मान लो कि अभी कंप्यूटर से रिलेटेड मैं कुछ सिलेबस बनाना चाह रहा हूँ टेबल ऑफ कंटेंट के रूप में, तो वो कैसे बनेगा। तो मान लो कि डीसीए एक चैप्टर है। डीसीए आपको पता होगा, डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन कहते हैं। मान लीजिए ये चैप्टर है और इस चैप्टर के अंदर क्या-क्या पढ़ाई होते हैं वो हमको जानना है। तो जैसे मान लो कि मैंने यहाँ पेंट लिखा, मैंने यहाँ वर्डपैड लिखा, मैंने यहाँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड लिखा। तो फ्रेंड यहाँ पे मान लो कि ये आपका चैप्टर है और अभी जैसे मैंने पेज नंबर वन पे लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि ये पेज नंबर वन बताएगा, प्लस में कंटेंट भी बन जाएगा, प्लस में आपका लिंक भी बन जाएगा। लेकिन अगर आप चाहो तो इसको किसी और पेज में भी रखोगे और आप कंटेंट फर्स्ट पेज में बनाओगे तो वो क्या होगा कि ये किस पेज में है वो भी आपको बता देगा। फिलहाल के लिए मैं पहला ही पेज में रखता हूँ। फ्रेंड आपको क्या करना है कि जो पहला वाला जो ऑप्शन है, यानी डीसीए जो मैंने लिखा हुआ है, इसको आपको हेडिंग लगाना है, यानी जो भी चैप्टर होंगे उसको हेडिंग देना है और उसके निचले वाले जो भी पोर्शन है उसको एक लेवल देना है। तो चलिए मैं बताता हूँ आपको। डीसीए जो लिखा हुआ है, जैसे ये चैप्टर का नाम है, इसके लिए आपको home tab में आना है और यहाँ पे एक हेडिंग दिया हुआ है। आप हेडिंग में जाओगे तो ये क्या हो जाएगा कि यहाँ पे कुछ ऐसे इस कलर में आपका आ जाएगा, प्लस में बोल्ड भी हो जाएगा। और जो नीचे वाले जो भी आपका चैप्टर है वो चैप्टर references tab में जाकर के एक ऑप्शन है यहाँ पे ऐड टेक्स्ट, यहाँ पे लेबल दिया।
आप किसी भी एक लेबल को क्लिक करोगे ना तो ये क्या हो जाएगा कि इसका भी कलर चेंज हो जाएगा और ये भी कुछ आ जाएगा इसी स्टाइल में। तो इतना बनाने के बाद आपको कंटेंट मान लो कि यहीं पे बनाना है इसी पेज में यहाँ पे, तो आप टेबल ऑफ कंटेंट में जाओ और इंसर्ट टेबल ऑफ कंटेंट को क्लिक कर दो और सिर्फ ओके बटन को क्लिक करो तो क्या हो जाएगा कि ये कंटेंट आपका तैयार हो गया। देखो डीसीए जो मैंने चैप्टर का जो हेडिंग लिया था वो बिल्कुल अलग हो गया और पेंट वर्डपैड जो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड है वो पेज नंबर वन पे है, तो ये यहाँ पे फ्रेंड आ गया। आपको समझ में आ गया होगा कि टेबल ऑफ कंटेंट बनाते कैसे हैं। मान लो फ्रेंड कि मुझे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल लिखना है, मान लो ये मैंने भूल गया माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल लिखना और मुझे अभी अपडेट करना है इसी में, तो आपको क्या करना है कि ये वाला जो पोर्शन में आपने जो लेबल लिया था, तो आपको भी क्या करना है कि जो सबसे लास्ट वाला जो मैंने बाद में लिखा हुआ है, इसको भी आपको लेबल देना होगा, वही लेबल जो आपने फर्स्ट में लिया था। तो फर्स्ट में मैंने टू लिया था, तो आप यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल का भी टू ले लो। देखो ये आ गया, ये भले ही आ गया यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे दिखाई नहीं दे रहा है, तो आपको बस इसको क्लिक करना होगा तो ये सिलेक्शन जैसा आपको दिखाई देगा। और यहाँ पे एक ऑप्शन है friend update table, update table में जो ही जाओगे तो एक ऑप्शन है अपडेट इंटायर टेबल, जो ही आप इसको क्लिक करोगे ना, ओके बटन को क्लिक कर दोगे तो ये क्या आ जाएगा, देखो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल यहाँ पे आ गया। आई होप फ्रेंड आपको समझ में आया होगा कि ये कंटेंट कैसे बनाते हैं। तो आपको फ्रेंड मान लो कि पेज नंबर टू में भी जा कर के आपको कुछ बनाना है, तो मैं यहाँ पे दूसरे पेज में जाता हूँ, कंट्रोल के साथ में इंटर बटन दबाता हूँ। कंट्रोल के साथ में इंटर बटन दबाओगे तो आप पेज नंबर टू पे चले जाओगे। तो कंट्रोल इंटर बटन दबाया। मान लो फ्रेंड कि मुझे यहाँ पे कुछ और लिखने हैं, तो मान लो मुझे क्या लिखना है, तो मुझे टैली लिखना है। टैली लिखने के बाद ये टैली वाले को अपडेट करना है इसी टेबल ऑफ कंटेंट में। तो मैंने बताया था ना कि अगर आपको इसको लेना है तो इसके लिए आपको लेवल चूज करना होगा, तो आप लेवल ले लो। चलो टैली का मैं लेवल ले लिया। अब मुझे यहाँ पे अपडेट करना है तो इसको क्लिक करके अपडेट टेबल में जाओ, अपडेट इंटायर टेबल को ओके करोगे ना तो देखो टैली यहाँ पे आ गया, लेकिन ये बता रहा है पेज नंबर टू। इसका मतलब क्या हो गया कि मैंने दूसरे पेज में जा करके इसको लिया था और यहाँ अपडेट कर दिया तो ये पेज नंबर टू बता रहा है। अगर फ्रेंड आपको बोला जाएगा कि टैली में जाना है मुझे, तो यहाँ पे एक डायलॉग खुल रहा है कि कंट्रोल के साथ में आपको क्लिक करोगे ना तो उस लिंक को फॉलो कर जाओगे। तो मुझे टैली वाले पेज में जाना है तो आपको स्क्रॉल डाउन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ यहाँ क्लिक करके कंट्रोल के साथ क्लिक कर दूंगा टैली में, तो डायरेक्टली मुझे ये टैली में एक्सेस करा देगा। तो चलो मैं यहाँ पे कंट्रोल बटन दबाता हूँ।
कंट्रोल के साथ जो ही मैंने फ्रेंड क्लिक किया तो ये डायरेक्टली टैली में मुझे ले गया। तो आपको फ्रेंड समझ में आ गए होंगे कि टेबल ऑफ कंटेंट बनाते कैसे हैं। तो टेबल ऑफ कंटेंट में बस यही समझ लो कि पहला जो पेज होता है उसमें चैप्टर बाय चैप्टर लिखा हुआ रहता है और कौन सा चैप्टर कितने नंबर पेज पे है वो दिया हुआ रहता है। तो आप ऐसे कुछ बना सकते हैं। आप किसी भी पेज में बनाओ, वो डायरेक्टली अपडेट करने के बाद उसका पेज का नंबर भी आ जाएगा और उसका क्रॉस रेफरेंसेस भी बन जाएंगे। तो फ्रेंड अब आगे बढ़ते हैं फुटनोट के बारे में। ये फुटनोट क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इसे हटा दे रहा हूँ। यहाँ पे फ्रेंड इंसर्ट फुटनोट लिखा हुआ है और ये फुटनोट वाला जो एरो दिखाई दे रहा है, जो ही आप इसको क्लिक करोगे ना तो यहाँ दो ऑप्शन दिखाई देंगे, फुटनोट और एंड नोट। तो फुटनोट और एंड नोट होते क्या है वो हम लोग को समझने होंगे। फुटनोट बॉटम ऑफ पेज को बोला जाता है और end note end of document को बोला जाता है। अब ये होता क्या है, इसके लिए मुझे कुछ पैराग्राफ लिखने होंगे। तो बाय डिफ़ॉल्ट इक्वल रैंड मैंने लिख दिया और ये इस तरह से बन गया। अब देखो फ्रेंड, यहाँ पे मैं कर्सर को क्लिक करता हूँ। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि यहीं पे होगा, आप कहीं पे भी क्लिक कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए मैं आपको समझाने के लिए यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। जो ही आप यहाँ पे क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे एक ऑप्शन है फुटनोट, इस एरो को क्लिक करो, देखो ये खुल गया। और यहाँ फुटनोट में बता रहा है कि फुटनोट जो होता है वो पेज के बॉटम में लगता है। तो इसमें होते क्या है, इसमें सिर्फ एक सिंबल लगाना, मतलब एक मार्क लगाना है, एक ऐसा मार्क जो कि डायरेक्टली उस चीज़ को लिंक कर दे। अब देखो यहाँ पे बॉटम ऑफ पेज में गया, यहाँ पे एक ऑप्शन है सिंबल, सिंबल को क्लिक कर दो और कोई भी एक सिंबल ले लो। I love this symbol, मैं इसे क्लिक करता हूँ एंड ओके बटन को क्लिक कर रहा हूँ। देखो ओके कर, करने के बाद यहाँ इंसर्ट बटन दिया हुआ है, यहीं आप सिंबल ले लोगे तो ये सिंबल यहाँ पे दिखाई देगा। आप यहाँ सिर्फ इंसर्ट कर लो। देखो ये डायरेक्टली बॉटम पे लग गया और मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ Suraj Kumar V V I line. इसका मतलब ये हुआ कि सूरज कुमार का कोई वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है तो ये लाइन मुझे यहाँ से डायरेक्टली वहाँ पे जाना है, तो बस इसको डबल क्लिक कर दो। देखो डायरेक्टली यहाँ पे ले गया। और यहाँ पे देख सकते हो कि इसके अंदर, इस सिंबल के अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है। तो एक डायलॉग आपको दिखाई दे रहा होगा friend, Suraj Kumar V V I line, ये आपको फ्रेंड दिखाई दे रहा होगा, तो आप ऐसे देख सकते हो। तो मान लो फ्रेंड मुझे आ, और भी कुछ दूसरे सिंबल लेना है तो आप आसानी से ले सकते हो। अब मैं यहाँ पे फिर से कर्सर को क्लिक करता हूँ और इस बार फुटनोट में जाकर के इस बार मैं एंड नोट को क्लिक करता हूँ। तो एंड नोट क्या होता है, तो एंड नोट में लिखा हुआ है एंड ऑफ डॉक्यूमेंट, मतलब डॉक्यूमेंट का तो एंड यहीं पे हो गया, तो आप इस पोर्शन में एंडिंग हो गया तो यहीं पे आप मार्क लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंबल में जाता हूँ, और यहाँ पे किसी एक सिंबल को क्लिक करके और ओके कर दे रहा हूँ, इंसर्ट कर दे रहा हूँ। देखो ये सिंबल यहाँ पे आ गया और यहाँ पे मान लो मुझे कुछ लिखना है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ AMBITION। लिखने के बाद जो ही मैं डबल क्लिक करूँगा ना तो ये मुझे यहाँ कर्सर ले जा रहा है तो यहाँ AMBITION बता रहा है, यानी इस AMBITION का सिंबल है और ये किसका सिंबल है, सूरज कुमार वीवीआई लाइन का। तो ये है क्या वो समझते हैं फ्रेंड। फुटनोट और एंडनोट इसलिए बनाया गया है ताकि मान लो कि एक पूरे क्राउड एरिया में कोई भी चीज़ इम्पोर्टेंट लाइन को ढूंढना अगर मुश्किल हो जाता है तो मैं तो ऐसे ढूंढ ही सकता हूँ। मुझे एक ही ऑप्शन यहाँ दिखाई दे रहे हैं तो मैं यहाँ डबल क्लिक कर दूँगा तो ये डायरेक्टली मुझे उस लाइन में एक्सेस करा देगा। और एक जो मैंने सबसे नीचे बॉटम पे जो लिए थे फुटनोट एंड नोट, तो फुटनोट में क्या होता है फ्रेंड कि सबसे नीचे वाले में सिंबल आता है, तो आप यहाँ पे भी रख सकते हो, आप यहाँ पे भी रख सकते हो। तो आपको जहाँ पे मर्जी है फ्रेंड वहाँ पे रख सकते हो और किसी भी चीज़ को आसानी से ढूंढ सकते हो, क्योंकि ये बहुत बड़े अगर स्टोरी है तो उसमें कोई भी चीज़ ढूंढना बहुत ही मुश्किल काम होता है, इसलिए हम लोग एक फुटनोट और एंड नोट का यूज कराते हैं। तो फ्रेंड आपको समझ में आ गया होगा कि ये फुटनोट क्या होता है। नेक्स्ट में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड, यहाँ पे लिखा हुआ इंसर्ट सीएसएन, इसके बारे में समझते हैं। तो फिलहाल के लिए मैं इसे डिलीट कर दे रहा हूँ। इंसर्ट सीएसएन में फ्रेंड आपको करने क्या होंगे, फिर से पैराग्राफ लिखना होगा। यहाँ पे फ्रेंड आपको इंसर्ट सीएसएन में क्या होता है कि आ, जैसे मान लो कि आ, एक हिस्ट्री बुक किसी ने लिखा और उस हिस्ट्री बुक में बहुत सारे राइटर हो सकते हैं, बहुत सारे ऑथर हो सकते हैं। तो उन राइटर ऑथर का नाम डिटेल में देने के लिए आप इंसर्ट सीएसएन का यूज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं कि कैसे ये बनता है। तो यहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में ऑन the insert tab वाला है, सेकेंड में पैराग्राफ यहाँ पे दिया हुआ है you can easily change the formatting, and third में लिखा हुआ to change the overall look of your document. तो ये तीन पैराग्राफ है। मान लो कि ये तीन पैराग्राफ अलग-अलग राइटर ने लिखा, तो उन राइटरों का नाम मैं यहाँ पे दे सकता हूँ डिटेल में। तो इसके लिए आपको इंसर्ट सीएसएन में जाना होगा। एक ऑप्शन है ऐड न्यू सोर्स, आप यहाँ पे क्लिक कर दो। जब ही आप क्लिक करोगे ना तो इस तरह का बॉक्सेस खुलेंगे। इस बॉक्स में ऑथर का नाम लिख दो। मान लो ऑथर का नाम है सूरज, और ये टाइटल क्या है, तो यहाँ पे टाइटल मैं दे दे रहा हूँ रोज। ये कब लिखा गया, तो मान लो कि 2010 में लिखा गया। ये कहाँ लिखा गया, तो मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ लातेहार। और इसके प्रकाशन कौन है, तो इसका प्रकाशन मान लो कि AMBITION पब्लिकेशन है।
AMBITION पब्लिकेशन है। जो ही आप ओके करोगे ना तो सिर्फ यहाँ पे दिखाई देगा सूरज टेन, ये भी पूरा डिटेल नहीं आएगा। अब मैं चलता हूँ दूसरे वाले पैराग्राफ में, फिर से चलता हूँ क्योंकि मैंने सूरज का रोज वाला बना चुका। फिर से ऐड न्यू सोर्स में चलता हूँ और यहाँ पे ऑथर का नाम देता हूँ। मान लो कि मैं ऑथर का नाम देता हूँ राजन, इसका टाइटल मैं देता हूँ कंप्यूटर, और ये कब है तो मान लो 1980 में दिया हुआ है। ये कहाँ पे, ये यूएसए में दिया गया। इसका पब्लिशर कौन है तो मान लो कि इसका पब्लिशर AMBITION पब्लिकेशन है, और मैं यहाँ पे ओके करता हूँ। तो फ्रेंड ये सेकंड भी बन गए। थर्ड को बनाने के लिए मैं यहाँ चलता हूँ फिर से ऐड न्यू सोर्स में और यहाँ पे ऑथर का नाम दे देता हूँ। ऑथर का नाम मैं लिख दे रहा हूँ पंकज। ये टाइटल मैं यहाँ पे दे दे रहा हूँ ब्यूटीफुल होम, ऐसे कुछ दे दे रहा हूँ। ये कब लिखा गया तो मान लो 2005 में लिखा गया। ये सिटी कहाँ है तो मान लो इसका भी मैं लातेहार दे दे रहा हूँ। और इसका पब्लिकेशन कौन है तो इसका publication X Y Z company है पब्लिकेशन। तो फ्रेंड मान लो कि ऐसे मैंने कुछ लिख दिया, ओके बटन को क्लिक करता हूँ तो ये तीन पैराग्राफ में मेरा सारा ऑथर का नाम आ गया। अब फ्रेंड आपको बोला जाएगा कि ये जितने भी ऑथर का नाम है सबको एक लिस्ट में रखा जाए, लिस्ट के रूप में। तो इसके लिए आपको फ्रेंड यहाँ एक ऑप्शन है बिब्लियोग्राफी। आप बिब्लियोग्राफी में जा करके जो ही आप इंसर्ट बिब्लियोग्राफी को क्लिक कर दोगे ना तो कर्सर इसके लिए आपको नीचे रखना होगा। यहाँ पे इंसर्ट बिब्लियोग्राफी को जो ही क्लिक करोगे तो देखो फ्रेंड यहाँ पे टोटल डिटेल आ गए। तो आप फ्रेंड ऐसे बना सकते हो, ये आपका डिसेंडिंग ऑर्डर में सेट होगा क्योंकि सबसे लास्ट वाला पंकज था तो वो फर्स्ट में आएगा, सेकंड ये था, थर्ड ये था। तो ये पूरा डिटेल ऑथर का नाम फ्रेंड यहाँ पे आ जाएगा। आई होप फ्रेंड आपको समझ में आ गया होगा कि ये यहाँ पे इंसर्ट सेशन कैसे काम करते हैं। अब मैं चलता हूँ इंसर्ट कैप्शन के बारे में। तो इंसर्ट कैप्शन क्या होता है, इसके लिए मुझे ये हटाना पड़ेगा। इंसर्ट कैप्शन के लिए फ्रेंड आपको कुछ पिक्चर लेने होंगे। पिक्चर लेने के लिए मैंने बताया था ये आपको इंसर्ट में शेप में जा करके एक पिक्चर लेना है। तो मैं यहाँ पे फ़ोटो लेने के लिए चलता हूँ और पिक्चर में कंप्यूटर के ड्राइव के अंदर कुछ फ़ोटोज होंगे, मैं देख ले रहा हूँ फ़ोटो कहाँ है।
ओके, ये फ़ोटो मुझे मिल गए। मान लो कि फ्रेंड ये मेरा फ़ोटो है, सॉरी मेरा फ़ोटो नहीं है, ये किसी एक्ट्रेस का फ़ोटो है। I don't know who this actress. और उसके बाद फ्रेंड मैं चलता हूँ अगले पेज में, तो कंट्रोल के साथ जो ही आप एंटर बटन दबाओगे तो दूसरे पेज में चले जाओगे। और मान लो कि फ्रेंड यहाँ पे मुझे कुछ लेने हैं एक और पिक, तो इसके लिए मुझे यहाँ पे फिर से एक रेक्टेंगल लेना होगा और मैं यहाँ पे फिर से फ़ोटोज ले लेता हूँ, कोई दूसरा फ़ोटोज। ये मैंने फ़ोटोज ले लिए। अब मान लो फ्रेंड कि अगर आपको बोला जाएगा कि आपको, जैसे क्या होता है कि बहुत सारे बुक्स में बहुत सारे पुराने फ़ोटो होते हैं और उस फ़ोटो के नीचे कुछ कैप्शन दिया हुआ रहता है कि ये फ़ोटो कब बना था, सॉरी ये जो टेंपल है मान लो वो टेंपल कब बना था, कौन से ईयर में बना था। उसी प्रकार आप इसको मान लो कि ये फ़ोटो फ्रेम कब तैयार हुआ था, तो वो आपको डिटेल देना है। इसके लिए आपको रिफरेंसेस टैब में कैप्शन का यूज करना है। तो फिलहाल के लिए मैं इसको यूज करता हूँ, क्लिक करता हूँ और जो ही इंसर्ट कैप्शन में जाऊँगा तो यहाँ पे फ्रेंड आपको दिखाई देगा फिगर वन, क्योंकि ये पहला फिगर है इसलिए फिगर वन दिखाई दे रहा है। आप ओके बटन को क्लिक कर लो तो देखो फिगर वन यहाँ पे आ गए। अब आपको पता होगा कि ये फिगर नंबर टू है, तो इंसर्ट कैप्शन में जाऊंगा तो यहाँ पे फिगर नंबर टू दिखाई देंगे। आप इसको भी ओके कर लो। ये तो फ्रेंड आपको समझ में आ गए होंगे कि ये फिगर वन है, ये फिगर टू है। अब मान लो कि बीच में फ्रेंड मैं एक फिगर लेना भूल गया, तो चलो मैं फिर से एक फिगर ले लेता हूँ। इसके लिए मुझे शेप लेने होंगे। मैं एक ही जैसा शेप लेता हूँ, कोई कंपलसरी तो है नहीं। मैं यहाँ एक और पिक्चर लेने का कोशिश करता हूँ। ओके, मैंने यहाँ फ़ोटो ले लिए फ्रेंड। तो अब आप मुझे बताओगे कि ये कौन सा आ, कितने नंबर का पिक होगा। तो आपको लग रहा होगा कि फिगर वन तो मैंने ले लिए, फिगर टू भी ले लिए, तो ये तो फिगर थ्री होगा। तो चलो देखते हैं ये फिगर कितने होते हैं। तो रिफरेंसेस टैब में इंसर्ट कैप्शन में जाओगे ना तो देखो ये फिगर थ्री नहीं आ रहे, फिगर टू ही आ रहे हैं। ये क्या होता है, मैं फिलहाल ओके करता हूँ। ये फिगर टू आ गए, लेकिन फ्रेंड जो टू होगा ना वो ऑटोमेटिक अपडेट हो गया होगा, वो थ्री बन गया होगा। तो चलो मैं स्क्रॉल डाउन करके आपको दिखाता हूँ। देखो ये फिगर थ्री आ गए। इसका मतलब क्या होता है फ्रेंड कि जब भी आप किसी भी पिक्चर को बीच में रखोगे तो उसका जो भी नंबर आएगा वो दूसरे नंबर को अपडेट कर देगा। मान लो मैं यहाँ पे फिगर नंबर फोर रखता हूँ तो ये बन जाएगा थ्री और ये बन जाएगा फोर। तो ऐसे क्या होता है फ्रेंड कि आपका नंबर जो होता है वो बढ़ते जाता है। तो आपको समझ में आ गए होंगे कि कैप्शन क्या होता है। अब मान लो फिगर वन में मुझे कुछ लिखने हैं तो मैं यहाँ पे कुछ भी टाइप कर सकता हूँ, इस कैप्शन में कुछ भी मैं दे सकता हूँ। तो फिलहाल के लिए मैं अभी कुछ दे नहीं रहा हूँ क्योंकि मुझे एक ऑप्शन बताना है क्रॉस रेफरेंस के बारे में।
तो क्रॉस रेफरेंस क्या होता है फ्रेंड, तो उसके बारे में समझते हैं। मान लो कि फिगर वन में फिगर थ्री का लिंक देना है, तो मैं यहाँ पे चलता हूँ क्रॉस रेफरेंस में, और यहाँ पे एक ऑप्शन है फ्रेंड फिगर। देखो यहाँ पे फिगर दिखाई दे रहा है, और यहाँ पे ले लेता हूँ मैं पेज नंबर, पेज नंबर, और यहाँ पे थ्री को क्लिक कर दे रहा हूँ। जो ही आप फिगर थ्री को क्लिक करोगे ना, तो फिगर वन में फिगर थ्री का लिंक हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे फिगर टू ही लिखा हुआ दिखाई देगा। तो आप उससे घबराना नहीं, आप इंसर्ट कर दो। देखो सिर्फ टू दिखाई दे रहा है, इसको क्लोज कर दो। अब ये जो टू लिखा हुआ है ना, ये भले ही टू लिखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे कंट्रोल के साथ क्लिक करोगे ना तो ये क्या हो जाएगा, डायरेक्टली जो है आपको ले जाएगा कहाँ, फिगर नंबर थ्री में, क्योंकि आपने थ्री को लिंक किया था। तो मैं फिलहाल कंट्रोल बटन को क्लिक करता हूँ। जो ही मैंने कंट्रोल के साथ में क्लिक किया तो ये डायरेक्टली फिगर थ्री में आ, हमारा ब्लिंकिंग कर्सर को ले गया। तो फ्रेंड क्रॉस रेफरेंस समझ में आ गया होगा कि किसी भी रेफरेंस में मुझे जाना है तो मुझे क्रॉस रेफरेंस का यूज करना होगा। अगर आप चाहते हो कि फिगर नंबर टू में फिगर वन का लिंक हो तो बस यहाँ पे क्लिक करो और यहाँ पे जाना है आपको क्रॉस रेफरेंस, और यहाँ से क्या लेना है मुझे, तो फिगर वन को कनेक्ट करना है, तो फिगर वन तो फ्रेंड यही है। अब इसको इंसर्ट कर दो और इसको क्लोज कर दो, तो ये वन आ गया, तो आप इसको क्लिक करोगे तो ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो फ्रेंड आपको insert caption and cross reference समझ में आ गए होंगे। अब मैं आगे बढ़ता हूँ मार्क एंट्री की तरफ। इसके लिए मुझे ये चीज़ मिटाने होंगे, फिलहाल के लिए मैं इसे डिलीट कर ले रहा हूँ। मार्क एंट्री होता क्या है फ्रेंड, मान लो कि जब आप किताब पढ़ते हो और कुछ कुछ इंपॉर्टेंट लाइन रहता है तो आप उससे मार्क लगाते जाते हो कि ये मेरा इंपॉर्टेंट लाइन है, ये मेरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये मेरा इंपॉर्टेंट वर्ड है, ऐसा कुछ भी बनाते हो तो आप ऐसा बना सकते हो। तो मान लो कि मुझे कुछ पैराग्राफ लिखना है तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट इक्वल रैंड का यूज करता हूँ। मुझे मार्क लगाना है तो चलो मैं मार्क लगाता हूँ। फर्स्ट में मैं बिल्डिंग में मार्क लगाता हूँ, मार्क में जाओ, सिंपल सा बस मार्क क्लिक कर दो। अब मैं चलता हूँ यहाँ पे थीम पे मार्क लगाता हूँ। मैं यहाँ पे थीम आ गया, यहाँ मार्क लगा दे रहा हूँ। मैं स्टाइल में मार्क लगाना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे मार्क लगा देता हूँ। देखो फ्रेंड, मैं तीन जगह पे मार्क लगाया है और ये जितने सारे जो भी सिंबल आए हैं मैं उसे फ़िलहाल के लिए हटा दे रहा हूँ। ये सिंबल हटाने के लिए मुझे home tab में जाना होगा और एक यहाँ पे इस तरह का सिंबल है, इसको पैराग्राफ सिंबल बोलते हैं, तो आप इसको क्लिक कर दो तो ये हट गया। अब आपको फ्रेंड पता भी नहीं होगा कि मैंने मार्क कहाँ पे लगाया था। तो मार्क देखने के लिए मुझे फिर से references tab में आना होगा और इंसर्ट इंडेक्स का यूज करना होगा। जो ही आप इंसर्ट इंडेक्स को क्लिक कर दोगे ना, और यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा राइट अलाइन पेज नंबर, आप इसको क्लिक कर दो, इससे आपको पेज का नंबर भी आ जाएगा। बस आप ओके बटन को क्लिक कर दो, तो इससे क्या हो जाएगा कि मार्क आपने किस किस पेज में लगाए थे वो यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। मैंने एक बिल्डिंग पे लगाया था, एक स्टाइल पे, एक थीम पे, और जो कि ये पेज का नंबर वन पे है तो यहाँ पे पेज का नंबर वन आ गया और ये ऐसा वर्ड भी आ गया। अगर ये फ्रेंड पेज नंबर टू में होता तो चलो मैं पेज नंबर टू पे लेके चलता हूँ और यहाँ पे भी इक्वल के साथ में मैं रेंड को क्लिक करता हूँ। अब मुझे मान लो कि यहाँ पे कुछ लगाने हैं, यहाँ पे कुछ लगाने हैं फॉर्मेटिंग में, तो मैं चलता हूँ मार्क एंट्री में और यहाँ पे फॉर्मेटिंग में मार्क लगा देता हूँ। फिर से मुझे ये हटाने होंगे तो इसके लिए home tab में जा कर के इसे मैं हटा देता हूँ और मुझे यहाँ पे अपडेट करने हैं तो मैं चलता हूँ यहाँ पे references tab में एक ऑप्शन है अपडेट इंडेक्स, आप इसको क्लिक कर दो। देखो यहाँ पे फॉर्मेटिंग आ गए और ये कितने नंबर पेज पे था, टू पे था, तो यहाँ पे टू आ गया। I hope friend आपको समझ में आ गया होगा मार्क एंट्री क्या होता है। मार्क सी भी सेम है फ्रेंड, तो ये मैंने जिस टाइम सी एस एन बताया था उसी समय आप इसका भी मार्क लगा सकते हो। तो ये अभी कोई ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ नहीं है, तो आप मार्क एंट्री तक ही पढ़ो तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। तो I hope friend आपको समझ में आ गया होगा references tab के बारे में। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you for watching.